नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, सिंगापुर का अपडेट है। सिंगापुर ने परसों इंडिया को भी तीसरी कैटेगरी में कर दिया। ये हम सब लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, अच्छी खबर है, खुशखबरी है, क्योंकि काफ़ी लोगों ने सिंगापुर में अप्लाई किया था, वो वेट कर रहे हैं उनका वीज़ा का, टिकट का, फ्लाई का, सब लोग अलग-अलग स्टेप पे वेट कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन और है कि हमारे एक बंदे का पहले वीज़ा आ गया था, IPA Letter आ गया था, दूसरे का IPA Letter आज आ चुका है। मीन्स ये दो लोग भी जल्दी फ्लाई करने वाले हैं, तीसरे का अभी आने वाला है। तो जैसे मीन्स प्रोसेस शुरू हो चुका है, चार लोगों का Work Permit अप्लाई है, उनका Work Permit भी आने वाला है। तो जो भी प्रोसेस है वो स्टेप स्टेप हो रही है, सभी लोगों को इसके बारे में अपडेट किया जाएगा। अब यहाँ पर एक चीज़ है कि पिछले उस समय में काफ़ी समय लगा और वो समय के लिए ऑब्वियसली काफ़ी लोगों की प्लानिंग में चेंजेज हुए, थोड़ा जो पैंडेमिक का इफेक्ट है वो सबको अफेक्ट कर गया। लेकिन अभी जब शुरू हो रहा तो धीरे धीरे करके सबका काम होगा। अब यहाँ पर हम लोग आपको एक इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं कि वैसे मैंने जो प्लानिंग किया है, प्लानिंग में हमने सात देशों का ऑलरेडी प्लान कर दिया, लेकिन सिंगापुर को हमने उसमें प्रायोरिटी में रखा। सिंगापुर का विजिट वीज़ा नेक्स्ट मंथ शुरू होने वाला है। जिस दिन भी वीज़ा निकल जाएगा उसका टेन से फिफ्टीन डेज के अंदर मैं खुद सिंगापुर जाने वाला हूँ, भले हमारा कितना भी वहाँ पे एक्सपेंस हो, क्योंकि हमारे पास में रिक्वायरमेंट्स हैं, उन रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए देखा जाए तो हमारे पास वैकेंसीज जो हैं उन पर, लेकिन अभी क्या है जो प्रोसेस है वो थोड़ा स्लो है। अब प्रोसेस फास्ट हो और एक प्रकार से और ज़्यादा वैकेंसीज हों, एम्प्लॉयर ज़्यादा हों, वो हम सब के लिए काफ़ी अच्छा होगा। सिंगापुर में विजिट करने पर डेफिनेटली प्रोसेस में काफ़ी चेंजेस होंगे, मॉडिफिकेशन होगा और वो पॉजिटिव वे में होगा। प्रोसेस भी फास्ट होगा और हो सकता है एक्सपेंस भी कम हो। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स है। जैसे भी विजिट वीज़ा शुरू होगा हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, टेन टू फिफ्टीन डेज के अंदर मेरा प्लान हो जाएगा, मैं सिंगापुर के लिए निकल जाऊंगा मैं। और उसके बाद हमारे कैंडिडेट्स को हम और बेटर वे में हेल्प कर पाएंगे, उनके प्रोसेस को और बेटर वे में प्रोसेस कर पाएंगे। सिंगापुर हमारा फोकस्ड एरिया रहा। सिंगापुर के लिए हम हमेशा कोशिश करें कि सिंगापुर के लिए वैकेंसी ज़्यादा हो और लोगों का काम ज़्यादा हो, लेकिन अभी लेट हुआ पैंडेमिक की वजह से और हमारे पास में ऑप्शंस भी कम है। लेकिन अभी वहाँ पर और भी बहुत सारी वैकेंसीज हैं, चाहे वो स्टडी के लिए हो, वर्क के लिए हो या फिर एसपास सीपास के लिए हो। तो उन सभी के लिए अभी एक दो महीना समय थोड़ा सा और स्लो रहेगा, लेकिन उसके बाद इसमें डेफिनेटली काफ़ी इंप्रूवमेंट आने वाला है, प्रोसेस काफ़ी फास्ट होने वाला है। हमारे सिंगापुर पार्टनर जो भी हैं दो तीन, उन सभी से मेरी face to face meeting okay, जो भी चीज़ें प्लानिंग करनी है वो नेक्स्ट पूरी प्लानिंग वैकेंसीज के ऊपर, प्रोसेस के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर इंप्रूवमेंट होने वाला है। कमिटमेंट के ऊपर खासतौर से, क्योंकि ये जो पीरियड है ना, इस पीरियड में समय हमारे हाथ में नहीं था और प्रोसेस नहीं चल रही थी, लेकिन अब प्रोसेस चल रही है तो उस टाइम पर जो भी प्रोडक्ट बनेगा ना, वो प्रोडक्ट काफ़ी हद तक कंप्लीट होगा, कैंडिडेट्स को प्लान करने में आसानी हो जाएगी। अभी जिन लोगों का अप्लाई होगा उनका वीज़ा निकलना शुरू हो जाएगा और उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट मंथ से सिंगापुर की फ़्लाइट भी शुरू हो जाएगी। Study Visa की इस, इसी महीने से हो जाएगी और हो सकता है कि शायद आ, कुछ लोगों की फ़्लाइट इस महीने Work Permit की भी हो जाए, क्योंकि Work Permit कभी भी आ सकते हैं, अभी एक दो दिन के अंदर कभी भी आ सकते हैं। तो जब भी Work Permit आएंगे ना, जैसे Work Permit आना शुरू होंगे वैसे उन लोगों का फ़्लाइट भी, मीन्स Work Permit आने के बाद में टेन फिफ्टीन डेज़ के अंदर फ्लाई होना शुरू हो जाएगा। सो हम उम्मीद करते हैं कि इस महीने से हमारे फ़्लाइट शुरू होंगे तो वो रेगुलर चलते रहेंगे। काफ़ी लोगों ने सिंगापुर में अप्लाई किया हुआ है और हमने पहले भी काफ़ी फोकस किया। हमारे पास में अभी चार देश हैं जो फोकस्ड एरिया हैं, जिसमें से अभी पोलैंड है, सिंगापुर है, मलेशिया है और दुबई है। इन चार देशों में हम फोकस कर रहे हैं। टाइम टू टाइम इसके बारे में आपको अपडेट्स मिलते जाएंगे, इनके वीडियोस के बारे में अपडेट्स मिलते जाएंगे, हम आपको सभी कुछ अपडेट करेंगे। अभी फ़िलहाल जिनका जो भी प्रोसेस है उन सभी लोगों को अपडेट सामने से किया जाएगा, हमारे कलीग या मैं खुद फ़ोन करके बोलूँगा, और जिनका जो स्टेप होगा उसके हिसाब से उनको अपडेट करते जाएंगे। किसका वीज़ा कब लगने वाला है, किसका कब अप्लाई होगा, कितना समय लगेगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं खुद सामने से देने वाला हूँ। मैं दोस्तों वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।